चित्तौड़गढ़ दुर्ग भारत का सबसे विशाल दुर्ग है। ये राजस्थान के चित्तौड़गढ़ में स्थित है। चित्तौड़गढ़ के किले को मौर्य राजवंश के सम्राट चित्रांगद मौर्य ने बनवाया था। यह एक विश्व विरासत स्थल है। चित्तौड़ मेवाड़ की राजधानी थी। यह इतिहास की सबसे खूनी लड़ाइयों का गवाह है। इसने तीन महान आख्यान और पराक्रम के कुछ सर्वाधिक वीरोचित कार्य देखे हैं जो अभी भी स्थानीय गायकों द्वारा गाए जाते हैं। चित्तौड़ के दुर्ग को 21 जून 2013 में यूनेस्को विश्व विरासत स्थल घोषित किया गया। चित्तौड़ दुर्ग को राजस्थान का गौरव एवं राजस्थान के सभी दुर्गों का सिरमौर भी कहते हैं। इतिहासकारों के अनुसार इस किले का निर्माण मौर्यवंशीय राजा चित्रांगद मौर्य ने सातवीं शताब्दी में करवाया था और इसे अपने नाम पर चित्रकूट के रूप में बसाया। मेवाड़ के प्राचीन सिक्कों पर एक तरफ चित्रकूट नाम अंकित मिलता है। बाद में ये चित्तौड़ कहा जाने लगा। यह मेसा के पठार पर स्थित है। सन 738 राजा बप्पा रावल ने राजपूताने पर राज्य करने वाले मौर्यवंश के अंतिम शासक मानमोरी को हराकर यह किला अपने अधिकार में कर लिया। फिर मालवा के परमार राजा मुंज ने इसे गुहिल वंशियों से छीनकर अपने राज्य में मिला लिया। इस प्रकार नौवीं माइनस दसवीं शताब्दी में इस पर परमारों का आधिपत्य रहा। सन 1133 में गुजरात के सोलंकी राजा जयसिंह सिद्धराज ने यशोवर्मन को हराकर परमारों से मालवा छीन लिया, जिसके कारण चित्तौड़गढ़ का दुर्ग भी सोलंकियों के अधिकार में आ गया। तदनंतर जयसिंह के उत्तराधिकारी कुमारपाल के भतीजे अजयपाल से वैवाहिक संबंध बनाकर चित्तौड़गढ़ के राजा सामंत सिंह ने सन 1174 के आसपास पुनः गुहिलवंशियों का आधिपत्य स्थापित कर दिया। इन्हीं राजा सामंत सिंह का पृथ्वीराज चौहान की बहन पृथ्वीबाई से हुआ। तराइन के द्वितीय युद्ध में सामंत सिंह की मृत्यु हो गई। सन 1213 से 1252 तक नागदा को इल्तुतमिश के द्वारा तहस नहस कर देने पर के बाद यहाँ राजा जैत्र सिंह ने अपनी राजधानी चित्तौड़ से शासन चलाया। सन 1303 में यहाँ के रावल रत्न सिंह की अलाउद्दीन खिलजी से लड़ाई हुई। लड़ाई चित्तौड़ का प्रथम शाखा के नाम से प्रसिद्ध हुआ। इस लड़ाई में अलाउद्दीन खिलजी की विजय हुई और उसने अपने पुत्र खिज्र खां को ये राज्य सौंप दिया। खिज्र खां ने वापसी पर चित्तौड़ का राजकाज कान्हादेव के भाई मालदेव को सौंप दिया। काल के बारे में निश्चित तौर पर कुछ कहना थोड़ा मुश्किल है। एक किंवदंती के अनुसार पांडवों के दूसरे नायक भाई भीम ने इसे करीब 5000 वर्ष पूर्व बनवाया था। इस संबंध में प्रचलित कहानी यह है कि एक बार भीम जब संपत्ति की खोज में निकला तो उसे रास्ते में एक योगी निर्भयनाथ व एक यति कुकड़ेश्वर से भेंट होती है।
भीम ने योगी से पारस पत्थर मांगा, जिसे योगी इस शर्त पर देने को राजी हुआ कि वह इस पहाड़ी स्थान पर रातों रात एक दुर्ग का निर्माण करवा दे। भीम ने अपने शौर्य और देवरूप भाइयों की सहायता से यह कार्य करीब करीब समाप्त कर ही दिया था, सिर्फ दक्षिणी हिस्से का थोड़ा सा कार्य शेष था। योगी के हृदय में कपट ने स्थान ले लिया और उसने यति से मुर्गे की आवाज में बांग देने को कहा, जिससे भीम सवेरा समझकर निर्माण कार्य बंद कर दे और उसे पारस पत्थर नहीं देना पड़े। मुर्गे की बांग सुनते ही भीम को क्रोध आया और उसने क्रोध से अपनी एक लात जमीन पर दे मारी, जिससे वहां एक बड़ा सा गड्ढा बन गया, जिसे लोग भी लत तालाब के नाम से जानते हैं। वह स्थान जहां भीम के घुटने ने विश्राम किया, भीम घोड़ी कहलाता है। जिस तालाब पर यति ने मुर्गे की बांग की थी, वह कुकड़ेश्वर कहलाता है। बप्पा रावल के वंशज जो सिसोदिया राजवंश, जो कि गुहिल वंश की ही एक शाखा है, के संस्थापक राणा हम्मीर ने पुनः मालदेव से ये किला हस्तगत किया। हमीर बड़ा पराक्रमी और दूरदर्शी था। उसने यहाँ पचास वर्षों तक बड़ी योग्यता से शासन करते हुए अपने राज्य का विस्तार किया। उसी के प्रयत्नों से चित्तौड़ का गौरव पुनः स्थापित हो सका और रोड राज्य द्वारा स्थापित किया। सन 1538 में चित्तौड़ पर गुजरात के बहादुर शाह ने आक्रमण कर दिया। इस युद्ध को मेवाड़ का दूसरा शाखा के रूप में जाना जाता है। सन 1567 में मेवाड़ का तीसरा शाखा हुआ, जिसमें अकबर ने चित्तौड़ पर चढ़ाई कर दी थी। ये सब मुस्लिम आक्रमण चित्तौड़गढ़ की सांस्कृतिक विनाश का मुख्य कारणों में से एक है। तीसरे शाके के बाद ही सन पंद्रह सौ उनसठ में महाराणा उदय सिंह ने मेवाड़ की राजधानी चित्तौड़ से हटाकर अरावली के मध्य पिछोला झील के पास स्थापित कर दी, जो आज उदयपुर के नाम से जाना जाता है। चित्तौड़ के जौहर। पहला जौहर रावल रतन सिंह के शासनकाल अलाउद्दीन खिलजी के आक्रमण के समय 1303 में रानी पद्मिनी रघुवंशी के नेतृत्व जौहर किया गया। दूसरा जौहर राणा विक्रमादित्य के शासनकाल में सन पंद्रह सौ चौंतीस में गुजरात के शासक बहादुर शाह के आक्रमण के समय में रानी कर्णावती के नेतृत्व में 8 मार्च पंद्रह सौ चौंतीस हुआ। तीसरा जौहर राणा उदय सिंह के शासनकाल में अकबर के आक्रमण के समय 25 फरवरी पंद्रह सौ अड़सठ में पत्ता सिसोदिया की पत्नी फूल कंवर के नेतृत्व में जौहर किया गया। चित्तौड़गढ़ का किला राजपूताने में हमेशा एक विशेष महत्व रखता है। इसे मेवाड़ के गुहिलवंशियों की पहली राजधानी के रूप में सम्मान प्राप्त है, जिसे उन्होंने मौर्य वंश के अंतिम शासक मानमोनी को हराकर अपने अधिकार में कर लिया था। ये दुर्ग अरावली की पहाड़ी पर उत्तर से दक्षिण की ओर लंबाई में बना है, जिसमें बीच में समतल भूमि आ जाने के कारण एक कुंड, तालाब, मंदिर, महल आदि सभी एक निश्चित निर्माण योजना के तहत समय समय पर बनते रहे हैं। कुछ जलाशय तो ऐसे हैं जो निरंतर जलापूर्ति के साधन के रूप में काम आते रहे हैं।
इस गढ़ के संबंध में प्रचलित एक कहावत है जो इस दुर्ग के महत्व को बताता है। वास्तव में इस दुर्ग का निर्माण अभी भी हमें विस्मय व रोमांच से भर देता है। लेकिन रणनीतिक दृष्टिकोण से देखने पर पता चलता है कि अपने भौगोलिक कारणों से ये दुर्ग युद्ध के लिए रणथंभौर और कुंभलगढ़ जैसे दुर्गों की तरह उपयुक्त नहीं था। नी संदेह किला सुदृढ़ था। पहाड़ी के किनारे किनारे उदग्र खड़े चट्टानों की पंक्ति थी जिसके ऊपर एक ऊंचा और सुदृढ़ प्रकार बना हुआ था। साथ ही साथ दुर्ग में प्रवेश करने के लिए लगातार सात दरवाजे कुछ अंतराल पर बनाए गए थे। इन सब कारणों से किले में प्रवेश कर पाना तो शत्रुओं के लिए बहुत ही मुश्किल था, परंतु यह विस्तृत मैदान के बीच एक लंबी पहाड़ी पर बना है जो अन्य पर्वत श्रेणियों से पृथक हो गया है। अतः शत्रुओं द्वारा उसका घेरा डालकर किले में इस्तेमाल होने वाला रसद पहुंचाना सुगमता से रोक दिया जाता था। इस दुर्ग का जब जब घेरा डाला गया तब तब गढ़ में भोजन सामग्री विद्यमान रहने तक ही गढ़ सुरक्षित रहा। भोजनादि सामग्री खत्म होते ही राजपूतों को विवश होकर युद्ध के लिए किले का द्वार खोल देना पड़ता था। लेकिन प्रायः शत्रुओं की बड़ी सेना होने की स्थिति में उन्हें हार का सामना करना पड़ता था। इस प्रकार हम देखते हैं कि चित्तौड़गढ़ का राजधानी के रूप में चयन रणनीति की दृष्टि से उचित नहीं था और यही कारण था कि महाराणा उदय सिंह ने उदयपुर को अपनी राजधानी बनाई, जो चारों तरफ पर्वतों से घिरे होने के कारण ज्यादा सुरक्षित था। वर्तमान में चित्तौड़गढ़ जंक्शन से किले के ऊपर तक पक्की सड़क बनी हुई है। करीब सवा मील जाने पर गंभीरी नदी आती है, जिस पर अलाउद्दीन खिलजी के शाहजादे खिज्र खां का सन तेरह सौ तीन वी सम तेरह सौ साठ में बनवाया हुआ पत्थर का एक सुदृढ़ पुल है। कुछ लोगों का मानना है कि यह पुल राणा हम्मीर सिंह, जो राणा लक्ष्मण सिंह के पुत्र हरि सिंह ने, जो अलाउद्दीन के साथ लड़ाई में मारा गया था, ने बनवाया था, लेकिन ज्यादातर विद्वान इससे सहमत नहीं हैं, क्योंकि इस पुल के निर्माण में कई हिंदू और जैन मंदिरों को गिराकर उसके पत्थरों का इस्तेमाल किया गया है। साथ ही इसकी निर्माण शैली भी मुसलमान सारसेनिक है। नदी के जल प्रवाह के लिए दस मेहराबें बनी हैं, जिसमें नौ के ऊपर के सिरे नुकीले हैं। नदी के पश्चिमी तट से छठे का अग्रभाग अर्धावृत्ताकार है। पुल से थोड़ी दूर जाने पर कोट से घिरा हुआ चित्तौड़ का कस्बा आता है, जिसको तलहटी तलहटिका कहते हैं। कस्बे में जिले की कचहरी है, जिसके पास से किले की चढ़ाई प्रारंभ हो जाती है। दुर्ग के अंतिम प्रवेश तक कुल सात दरवाजे बनाए गए हैं। इसमें प्रवेश के रास्ते से लेकर अंदर के परिसर तक कई एक इमारतें हैं, जिनका संक्षिप्त उल्लेख इस प्रकार है। विजय स्तंभ महाराणा कुंभा द्वारा मालवा के सुल्तान पर विजय की स्मृति में बनवाया गया था। ये भवन स्थापत्य का अद्भुत नमूना है। 122 फीट ऊंचे स्तंभ में नौ मंजिलें हैं तथा इसमें हिंदू देवताओं की मूर्तियों को प्रतिष्ठित किया गया है।
शत्रु सेना पर कहर ढा दिया। अंत में दोनों भिन्न भिन्न स्थानों पर वीरगति को प्राप्त हो गए। ये छतरियां उन्हीं की गौरव गाथाओं की याद दिलाती हैं। चित्तौड़गढ़ दुर्ग के प्रवेश द्वार। हनुमान पोल। दुर्ग के तृतीय प्रवेश द्वार को हनुमान पोल कहा जाता है, क्योंकि पास ही हनुमान जी का मंदिर है। हनुमान जी की प्रतिमा चमत्कारिक एवं दर्शनीय है। गणेश पोल। हनुमान पोल से कुछ आगे बढ़कर दक्षिण की ओर मुड़ने पर गणेश पोल आता है, जो दुर्ग का चौथा द्वार है। इसके पास ही गणपति जी का मंदिर है। जोड़ला पोल। ये दुर्ग का पांचवां द्वार है और छठे द्वार के बिल्कुल पास होने के कारण इसे जोड़ला पोल कहा जाता है। लक्ष्मण पोल। दुर्ग के इस छठे द्वार के पास ही एक छोटा सा लक्ष्मण जी का मंदिर है, जिसके कारण इसका नाम लक्ष्मण पोल है। राम पोल। लक्ष्मण पोल से आगे बढ़ने पर एक पश्चिमाभिमुख प्रवेश द्वार मिलता है, जिससे होकर किले के अंदर प्रवेश कर सकते हैं। ये दरवाजा किला का सातवां तथा अंतिम प्रवेश द्वार है। इस दरवाजे के बाद चढ़ाई समाप्त हो जाती है। इसके निकट ही महाराणाओं के पूर्वज माने जाने वाले सूर्यवंशी भगवान श्री रामचंद्र जी का मंदिर है। यह मंदिर भारतीय स्थापत्य कला एवं हिंदू संस्कृति का उत्कृष्ट प्रतीक है। दरवाजे से प्रवेश करने के बाद उत्तर वाले मार्ग की ओर बस्ती है तथा दक्षिण की ओर जाने वाले मार्ग से किले के कई दर्शनीय स्थल दिखते हैं। पत्ता का स्मारक। रामपोल में प्रवेश करते ही सामने की तरफ लगभग 50 कदम की दूरी पर स्थित चबूतरे पर सिसोदिया पत्ता के स्मारक का पत्थर है। आमेर के रावतों के पूर्वज पत्ता सन पंद्रह सौ अड़सठ में अकबर की सेना से लड़ते हुए इसी स्थान पर वीरगति को प्राप्त हुए थे। रामपोल से प्रवेश करने के बाद सड़क उत्तर की ओर मुड़ती है। उससे थोड़ी ही दूरी पर दाहिनी ओर कुकड़ेश्वर का कुंड स्थित है, जिसके ऊपर के भाग में कुकड़ेश्वर का मंदिर बना हुआ है। किंवदंतियों के अनुसार ये दोनों रचनाएं महाभारत कालीन है तथा पांडव पुत्र भीम से जुड़ी है। कुकड़ेश्वर मंदिर से आगे बढ़ने पर दाहिनी तरफ सड़क से कुछ दूर हिंगलू आहाड़ा के महल हैं। आहाड़ में रहने के कारण मेवाड़ के राजाओं का उपनाम आहाड़ा हुआ। डूंगरपुर तथा बांसवाड़े के राजा भी आहाड़ा कहलाते रहे। हिंगलू डूंगरपुर का आहाड़ा सरदार था और इन महलों में रहता था, जिससे ये महल हिंगलू आहाड़ा के महल कहलाए। बूंदी वालों का हाड़ा के रूप में नाम प्रसिद्ध हो जाने से लोग इन महलों को हिंगलू हाड़ा के महल कहने लगे। इन महलों में महाराणा रतन सिंह रहते थे। इसके पास बना तालाब महाराणा ने खुद बनवाया था, जो रत्नेश्वर का कुंड रत्नेश्वर तालाब के नाम से जानी जाती है।
तालाब के पश्चिमी किनारे पर रत्नेश्वर महादेव का एक प्राचीन मंदिर है। रत्नेश्वर कुंड से थोड़ी दूर पर पहाड़ी के पूर्वी किनारे के समीप लाखोटा की बारी है। यह एक छोटा सा दरवाजा है जिससे दुर्ग के नीचे जा सकते हैं। कहा जाता है कि इसी द्वार के पास मुगल की गोली से जयमल जी का पैर घायल हो गया था। लाखोटा की बारी से राज टीले तक सड़क सीधी दक्षिण में मुड़ जाती है। उसी स्थान पर बाईं ओर पचहत्तर फीट ऊंचा सात मंजिलों वाला एक स्तंभ बना है, जिसका निर्माण चौदहवीं शताब्दी में दिगंबर जैन संप्रदाय के बघेरवाल महाजनसा नान्य के पुत्र जीजा ने करवाया था। ये स्तंभ नीचे से 30 फुट तथा ऊपरी हिस्से पर 15 फुट चौड़ा है तथा ऊपर की ओर जाने के लिए तंगनाल बनी हुई है। जैन कीर्ति स्तंभ वास्तव में आदिनाथ का स्मारक है, जिसके चारों पार्श्व पर आदिनाथ की पाँच फुट ऊंची दिगंबर नग्न जैन मूर्ति खड़ी है तथा बाकी के भाग पर छोटी छोटी जैन मूर्तियां खुदी हुई हैं। इस स्तंभ के ऊपर की छतरी बिजली गिरने से टूट गई थी तथा इससे इमारत को बड़ी हानि पहुंची थी। महाराणा फतेह सिंह जी ने इस स्तंभ की मरम्मत करवाई। जैन कीर्ति स्तंभ के निकट ही महावीर स्वामी का मंदिर है। इस मंदिर का जीर्णोद्धार महाराणा कुंभा के राज्यकाल में ओसवाल महाजन गुणराज ने करवाया था। हाल ही में जीर्ण शीर्ण अवस्था प्राप्त इस मंदिर का जीर्णोद्धार पुरातत्व विभाग ने किया है। इस मंदिर में कोई प्रतिमा नहीं है। महावीर स्वामी के मंदिर से थोड़ा आगे बढ़ने पर नीलकंठ महादेव का मंदिर आता है। कहा जाता है कि पांडवों ने अज्ञातवास के समय इस मंदिर की स्थापना की। नीलकंठ महादेव के मंदिर के बाद किले के पूरब की तरफ एक दरवाजा है, जो सूरज पोल के नाम से जाना जाता है। यहाँ से दुर्ग के नीचे मैदान में जाने के लिए एक रास्ता बना हुआ है। इस दरवाजे के पास ही एक चबूतरा बना है, जो समलूबर के चंडावत सरदार रावत साईदास जी का स्मारक है। वे सन पंद्रह सौ अड़सठ में अकबर की सेना के विरुद्ध लड़ते हुए वीरगति को प्राप्त हुए थे। रावत साईदास के स्मारक से दक्षिण की तरफ जाने पर दाहिनी ओर अबद अद्भुत जी का मंदिर है, जिसे महाराणा रायमल ने सन तेरह सौ चौरानवे में बनवाया था। जीर्ण शीर्ण अवस्था प्राप्त इस मंदिर की स्थापत्य कला दर्शनीय है। मंदिर में शिवलिंग है तथा उसके पीछे दीवार पर महादेव की विशाल त्रिमूर्ति है, जो देखने में समिधेश्वर मंदिर की प्रतिमा से मिलती है। अद्भुत प्रतिमा के कारण ही इस मंदिर को अबद जी का मंदिर कहा जाता है। अबजी के मंदिर से थोड़ी ही दूरी पर राजटीला नामक एक ऊंचा स्थान है। कहा जाता है कि यहीं पहले मौर्यवंशी शासक मान के महल थे। कुछ लोगों का मानना है कि प्राचीन काल में राजाओं का राज्याभिषेक इसी स्थान पर हुआ करता था। इस स्थान के पास से सड़क पश्चिम की ओर मुड़ जाती है।
सड़क के पश्चिमी सिरे के पास चित्रांगद मौर्य का निर्माण कराया हुआ तालाब है, जिसको चतरंग कहते हैं। यहाँ से अनुमानतः पौने मील दक्षिण मन चित्तौड़ की पहाड़ी समाप्त हो जाती है और उसके नीचे कुछ ही दूरी पर चित्तौड़ी नाम की एक छोटी पहाड़ी है। दुर्ग का अंतिम दक्षिणी बुर्ज चित्तौड़ी बुर्ज कहलाता है और इस बुर्ज के 150 फीट नीचे एक छोटी सी पहाड़ी मिट्टी का टीला दिखाई पड़ती है। ये टीला कृत्रिम है और कहा जाता है कि सन पंद्रह सौ सड़सठ में अकबर ने जब चित्तौड़ पर आक्रमण किया था, तब अधिक उपयुक्त मोर्चा इसी स्थान को माना और उस मगरी पर मिट्टी डलवा कर उसे ऊंचा उठवाया ताकि किले पर आक्रमण कर सके। प्रत्येक मजदूर को प्रत्येक मिट्टी की टोकरी हेतु एक एक मोहर दी गई थी, अतः इसे मोहर मगरी कहा जाता है।